अगर आप एक desktop लेने का सोच रहे हैं और कंफ्यूजन है कि प्रोसेसर कौन सा लूँ, ram कितना लूँ, एचडीडी लूँ या एसएसडी लूँ, अगर ये सारे कंफ्यूजन आपके मन में है तो ये वीडियो आप देखिए एंड तक और जितने भी कंफ्यूजन है आपके वो पूरे ख़त्म हो जाएंगे। चाहे आपको ज़ीरो नॉलेज हो, मैं यहाँ पर आपको स्क्रैच से बाइंग गाइड बताऊँगा कि आपको जब एक desktop लेना है तो किस किस पॉइंट को ध्यान देना है। और अगर आपको इन सब का नॉलेज है तो भी वीडियो देख लीजिए और देखते हैं कि हम दोनों क्या सेम पेज पर हैं। तो चलो शुरू करें वीडियो, लेट्स बिगिन। तो जब भी आप एक desktop लेंगे तो सबसे पहला पॉइंट आपको ये कंसिडर करना है कि आपका पर्पस क्या है, मतलब आपको काम क्या करना है अपने desktop पर। आप अकेले उस पर काम करेंगे या आपके फैमिली मेम्बर में और भी कोई उसमें काम करेगा, वो किस टाइप का काम करेगा। मेनली क्या होता है, जितने स्पेसिफिकेशन होते हैं ना वो इसी से डिसाइड होते हैं कि आपको अपने desktop पे करना क्या है। और काम मतलब ये नहीं कि आज आप क्या काम कर रहे हैं, आने वाले तीन चार साल तक आप जिस टाइप का भी काम उस desktop पर करेंगे उसका एक लिस्ट बना लीजिए। इससे ही स्पेसिफिकेशन डिसाइड होगा कि आपको किस टाइप का desktop लेना है और किन किन पार्ट्स की आपको रिक्वायरमेंट होगी। एक बार जब पर्पस ही आपका डिसाइड हो गया, फिर सबसे मेन चीज़ आता है कि बजट। एक आपको बजट डिसाइड करना पड़ेगा। अब बजट से मतलब ये नहीं है कि आपने एक बजट फिक्स कर लिया और उतने में ही आपको desktop मिल जाएगा, लेकिन हाँ उन्नीस बीस का फ़र्क में आपको desktop मिल जाएगा। क्योंकि desktop की खासियत ही क्या है, इसमें इतना ज़्यादा कस्टमाइजेशन के आपको ऑप्शन है कि आपको बजट आराम से आप सेट कर सकते हैं। किसी चीज़ को आप कम कर लीजिए, किसी चीज़ को बढ़ा लीजिए, तो उस बजट के आसपास एक best desktop जो आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से है वो आपको बिल्कुल मिल जाएगा। अब मेन बात करते हैं सबसे main point, that is processor, कि आपका प्रोसेसर कौन सा लेना चाहिए। तो देखिए प्रोसेसर दो कंपनी बनाती है, इंटेल और AMD। इंटेल में आपका I three, I five, I seven आता है, आपका राइजन में आता है Ryzen three, Ryzen five, Ryzen seven. तो ये I three, I five, I seven क्या है, देखिए ये इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में जाना पड़ेगा जो मैं यहाँ पर नहीं जा रहा हूँ। अगर आपको लगता है तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं अलग से आपको C P U buying guide, that is processor buying guide आपको बिल्कुल बता दूंगा। यहाँ पर मैं आपको ऊपर ऊपर से बता देता हूँ। देखिए अगर आपका जनरल वर्क है, कॉमन सबका स्कूल या कॉलेज का वर्क है, थोड़ा बहुत आप ऑफिस का काम करते हैं, पावर पॉइंट का काम करते हैं, नॉर्मल आप उसमें वीडियोस देखते हैं, इस टाइप का अगर आप काम करते हैं तो आप आई थ्री का प्रोसेसर ले लीजिए या राइजन थ्री ले लीजिए, आपका काम वहाँ पर आराम से चल जाएगा। इससे थोड़ा आप हाई एंड काम करते हैं, आप वीडियो एडिटिंग करते हैं, आप गेमिंग करते हैं, हैवी गेमिंग करते हैं, इस टाइप के जब आप काम करते हैं तो आई फाइव या राइजन फाइव के साथ आपको जाना चाहिए। उसके अलावा आपको इससे भी ज़्यादा हाई इंटेंस काम है, हाई इंटेंस ग्राफिक्स का काम है, आप ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग करते हैं, आप सॉफ्टवेयर्स बनाते हैं, आप गेमिंग बनाते हैं, कोडिंग करते हैं, इस टाइप का जब आपका काम है, प्रोफेशनल काम है, तो आपको आई सेवन प्रोसेसर के साथ जाना चाहिए या राइजन सेवन के साथ जाना चाहिए। तो ये तो हो गया I three, I five, I seven, but इसमें जनरेशन्स होते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। देखिए हर समय कोई ना कोई लेटेस्ट जनरेशन आपका चलता रहता है, तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि जो सबसे लेटेस्ट जनरेशन है वो लीजिए, अगर आपका बजट अलाउड करता है तो सबसे बेस्ट ऑप्शन वही है। बट फिर भी क्या होता है, जब एक दो जनरेशन पीछे तक आप लेंगे तो तो कोई दिक्कत नहीं, बट अब आज की डेट में आप आई थ्री फिफ्थ या सिक्स जनरेशन लेंगे तो कोई भी मतलब नहीं है। तो आपको सबसे पहले ये ध्यान देना है कि जो जनरेशन है वो जितना लेटेस्ट से लेटेस्ट होगा आपको परफॉर्मेंस उतना बेस्ट मिलेगा।
ये हो गई प्रोसेसर की बात। अब बात कर लेते हैं ram कितना लेना है। ram आपको किसी भी हाल में एट जी बी ram तो चाहिए ही चाहिए। आपको शॉपकीपर यहाँ पे एडवाइस करेंगे कि चार जी बी ram से काम चल जाएगा, नहीं चलेगा मैं नहीं बोल रहा हूँ, बट आज के हिसाब से जो काम होते हैं फोर जी बी ram इज़ बहुत कम हो जाता है आपको, तो आठ जी बी का ram तो आपको चाहिए ही चाहिए। अगर हो सके तो सोलह जी बी या बत्तीस जी बी का ram ले सकते हैं, पर डिपेंड करता है कि आप उस पर क्या काम कर रहे हैं। जनरल वर्क है तो आठ जी बी का ram लीजिए, आप आगे उसको अपग्रेड भी कर सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं। तो आठ जी बी का ram तो मैंडेटरी है, वो लेना ही है। और जो आपको ram लेना है वो D D R three RAM नहीं लेना है। हालांकि डी डी आर थ्री तो अब आउटडेटेड हो गया, बट फिर भी कहीं आप टीयर टू सिटी या टीयर थ्री सिटीज़ में जाएंगे तो आज भी आपको D D R three RAM मिलते हैं, आपको उसको बिल्कुल भी नहीं लेना है, D D R four RAM ही लेना है। आने को D D R five RAM भी आ गए, लेकिन वो अभी काफ़ी एक्सपेंसिव हैं और अभी मुझे नहीं लगता कि इन जनरल आपको उसका यूज़ होगा। तो D D R four RAM is more than enough, लेकिन आठ जी बी का D D R four RAM आपको लेना ही लेना है, इसको तो आप गार्ड बांध लीजिए। तो चलिए अब बात कर लेते हैं मदरबोर्ड की। मदरबोर्ड आपको कौन सा लेना है, तो मदरबोर्ड आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। वहाँ पर जो पॉइंट आपको कंसिडर करना है कि उस मदरबोर्ड में कितने सारे सॉकेट्स दिए हुए हैं, मतलब अपग्रेडेबिलिटी के उसमें कितने ऑप्शन दिए हुए हैं। आज आप जिस पार्ट्स को यूज़ कर रहे हैं वो तो ठीक है, इन फ्यूचर आपको और भी पार्ट्स यूज़ होंगे तो उसमें क्या आप उसको ram कितना एक्सटेंड कर सकते हैं, उसमें आप जीपीयू लगा सकते हैं कि नहीं, एसएसडी का स्लॉट दिया है कि नहीं, ये सब आपको बिल्कुल ध्यान देना पड़ेगा ताकि एक अच्छा मदरबोर्ड आप यूज़ कर सके, एक अदर अच्छा मदरबोर्ड आप चूज़ कर सके। तो जब भी आप मदरबोर्ड सेलेक्ट करेंगे तो इस पॉइंट को हमेशा ध्यान रखिएगा। अब स्टोरेज की बात कर लेते हैं तो एक बहुत बड़ा कन्फ्यूजन होता है कि एच डी डी ले या एस एस डी ले। देखिए एस एस डी जो होता है वो काफ़ी फास्ट होता है, उसमें कोई डाउट नहीं, और अब इसका प्राइसिंग गिर गया, पहले तो बहुत ज़्यादा प्राइस था, फिर भी जब आप डिफरेंस देखेंगे एच डी डी और एस एस डी का, तो एस एस डी आज भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है। तो देखिए अगर आपका बजट काफ़ी टाइट है तो फिर आप एच डी डी के साथ जाइए। और कितना एच डी डी, तो पाँच सौ जी बी एच डी डी तो मैंडेटरी है। हालांकि वन टी बी का एच डी डी आज कोई महंगा नहीं आता, वन टी बी का आप एक बार ले लीजिए फुर्सत हो सकता है, पर फिर भी बजट बहुत ज़्यादा टाइट है तो मिनिमम आपको पाँच सौ जी बी का एच डी डी लेना ही है। इन जनरल आपको एक टी बी का एच डी डी ले लेना चाहिए ताकि आराम से सारा काम आपको हो सके और बार बार आपको अपग्रेड ना करना पड़े। वैसे बेस्ट कॉम्बिनेशन तो होता है कि एच डी डी और एस एस डी का कॉम्बो बना लीजिए। देखिए कंप्लीट एस एस डी लगा लेंगे तो बहुत ज़्यादा आपका बजट भग जाएगा। अब दो सौ छप्पन जी बी का आप एस एस डी लगा लेंगे तो क्या काम उसमें कर पाएंगे, स्पेस तो कुछ बचेगा ही नहीं। तो बेस्ट कॉम्बो क्या होता है कि आप एक टी बी का एच डी लगा लीजिए और दो सौ छप्पन जी बी या पाँच सौ बारह जी बी डिपेंडिंग आपका बजट कितना है, वर्क किस टाइप का है, आप इस कॉम्बो को लगाइए। जितने भी मेन आपके प्रोग्राम है, जितने ऑपरेटिंग सिस्टम है, वो एस एस डी में जाएंगे और जो नॉर्मल आपके स्टोरेज काम है वो एच डी में होगा। तो ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बन जाएगा। आपका pc बहुत अच्छा, बहुत जल्दी रिबूट होगा, आपका pc बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएगा और स्टोरेज की भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि स्टोरेज ऑलरेडी एक, एक टी बी का आपका वहाँ पर एच डी है ही।
अब बात कर लेते हैं GPU, that is graphics card. बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, बहुत ज़्यादा मुझे कमेंट आते हैं कि सर ग्राफिक्स कार्ड लेना चाहिए कि नहीं और कौन सा लूँ। देखिए, जैसे मैंने शुरू से ही बोला कि आपको देखना है कि आपका वर्क क्या है। ग्राफिक्स कार्ड जो मेनली आपका काम आता है, ये आता है मेनली आपका गेमिंग में, या फिर आप वीडियो एडिटिंग करते हैं तो उस टाइप के काम में आपको ये काम आता है। ग्राफिक्स डिजाइनिंग का काम करेंगे तो ग्राफिक्स कार्ड का काम आएगा। अगर आपका डे टू डे वर्क है, जनरल वर्क है, तो वहाँ पर ग्राफिक्स कार्ड की बिल्कुल भी आपको ज़रूरत नहीं है। वैसे भी ग्राफिक्स कार्ड के प्राइस काफ़ी हाई है, हालांकि अब तो काफ़ी नॉर्मल हो गए हैं, बट फिर भी जो पहले इन जनरल आपका प्राइस था उससे काफ़ी एक्सपेंसिव है। तो जो आपका अगर कॉमन सा वर्क है तो आजकल के जो प्रोसेसर आ रहे हैं, हाई एंड प्रोसेसर आ रहे हैं, उतना ग्राफिक्स तो वो आराम से आपको प्रोवाइड कर देंगे, कहीं भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। और जैसे ना मैंने आपको मदरबोर्ड के केस में बोला था, इन फ्यूचर आपको जब ज़रूरत होगा तो आप ग्राफिक्स कार्ड अपने हिसाब से लगा सकते हैं। आज मैं आपको ग्राफिक्स कार्ड कुछ सजेस्ट कर दूँ, आप थोड़ा बहुत पैसे में उसको ले लेंगे, कल को आपको उससे ज़्यादा रिक्वायरमेंट हुआ तो क्या करेंगे, फिर चेंज करेंगे। तो उससे बेटर एक अच्छा प्रोसेसर लीजिए, नॉर्मल ग्राफिक्स काम वही कर देगा। जब आपको ज़रूरत होगा उस हिसाब से अपना देखिएगा कि आपको किस ग्राफिक्स कार्ड की ज़रूरत है और उस ग्राफिक्स कार्ड को चूज़ करके वहाँ पर आप उसको असेंबल कर सकते हैं। जब भी आप एक desktop बनाएंगे तो वहाँ पर आपको पोर्ट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। यूएसबी पोर्ट बहुत ज़्यादा लगता है, एचडीएमआई पोर्ट तो होता ही हो है। तो आपको ये चीज़ कंसीडर करना है कि जो भी आप कैबिनेट चूज़ करेंगे, जो भी मदरबोर्ड चूज़ करेंगे, सारे टाइप को पोर्ट्स वहाँ पर आपको मिले, ताकि इन फ्यूचर आपको कभी कोई दिक्कत ना आए। तो ये पॉइंट हमेशा कंसिडर कीजिएगा कि पोर्ट्स काफ़ी सारे होने चाहिए। जितने आप यूज़ करते हैं या करेंगे उससे भी अगर एक दो ज़्यादा हो तो भी बिल्कुल अच्छा है, क्योंकि इन फ्यूचर आपको पता नहीं कि आपको और क्या-क्या चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी। तो पोर्ट सबसे पहले ज़रूरी है। एक पॉइंट जो हर कोई मिस कर जाता है, PSU, power supply. Power supply कितना लेना चाहिए? आप इन जनरल जब शॉपकीपर के पास जाएंगे तो वो आपको बोलेगा दो सौ ढाई सौ वाट का power supply is more than enough. पर मैं बोलता हूँ ये बहुत महंगा नहीं आता और कम से कम आपको 400 या 500 वाट का आपको पीएसयू लेना चाहिए। एक बार इसको लगा लीजिए, ओवरऑल आपको कोई भी टेंशन नहीं होगा। इन फ्यूचर आप अपग्रेड भी करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं। इनफैक्ट अगर आप अपग्रेड नहीं भी करेंगे तो मैं बोलता हूँ कि पीएसयू तो आपको 400-500 वाट का लेना ही चाहिए और ये बहुत एक्सपेंसिव नहीं होता, ट्रस्ट मी। आप मार्केट में जाके पता कर लीजिए, 250 और 500 के बीच में बहुत डिफरेंस नहीं होगा, क्योंकि आप एक ऐसा एसेट बना रहे हैं जिसको 4-5-6 साल तक चलाएंगे ना, उसको यूज़ करेंगे, तो पावर सप्लाई हमेशा 400 से या 500 वाट का लेना ही है। अब लास्ट में बच गया आपका मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस। तो देखिए कीबोर्ड माउस जैसे आपको चाहिए, जैसे आपकी इच्छा है आप वैसे ले सकते हैं। मार्केट में अलग-अलग प्राइस रेंज में अलग-अलग कीबोर्ड माउस आपको मिल जाएंगे, अपने हिसाब से, अपने बजट के हिसाब से आप देख लीजिए, आप कोई सा भी ले सकते हैं, यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं है। मॉनिटर भी सेम है, मॉनिटर आपको किस टाइप का चाहिए, किस बजट पे चाहिए, आप देख सकते हैं। चाहिए तो आप 14 इंच 17 इंच का मॉनिटर ले लीजिए, चाहिए तो आप 27 इंच 30 इंच का मॉनिटर ले लीजिए, आप नॉर्मल मॉनिटर ले लीजिए, आप फोर के मॉनिटर ले लीजिए, फ्लैट ले लीजिए, कर्व्ड ले लीजिए, आपकी इच्छा, आपके काम के हिसाब से, आपके बजट के हिसाब से आप इसको डिसाइड कर सकते हैं। क्योंकि ओवरऑल जो आपका computer का परफॉर्मेंस है उस पर यह बहुत ज़्यादा इंपैक्ट नहीं करेगा अनलेस कि आप गेमिंग कर रहे हैं।
तो आप अपने काम के हिसाब से देख लीजिए मॉनिटर आपको कौन सा लेना है, कीबोर्ड कौन सा लेना है, माउस कौन सा लेना है, या आप आराम से आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये मेजर पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए जो आपको एक desktop लेने में ध्यान रखना है। आप एक पेन और पेपर ले लीजिए और ये सारे पॉइंट्स को नोट कर लीजिए, और जब भी आपको desktop लेना है, अभी अगले महीने एक साल बाद, इन सारे पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा ताकि एक best desktop सेलेक्ट कर सके। इसके अलावा भी आपका कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं बिल्कुल आपको रिप्लाई करूँगा। तो बस यही था आज के वीडियो में रिगार्डिंग आपका computer buying guide 2023 में। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Take care.